पंडित धीरेंद सास्ती द्वारा जहां ग्राम भादू को तक अथा वाचन किया जाना नियत किया गया है और जड़ा भी उल्टी सीधी बहस करें यहीं से जेल बेजूंगा मैं माइंड यू सारी वकालत खतम हो जाएगी समझ गए तैयार है नहीं है कुछ भी बोले जा रहा है जबर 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 लेट नोटिसेज भी शूट पर कंटेंप्ट अगेंस्टी पांसिल शुबना मताईए आपका इतने साल से वकालत कर रहे हो दोजार साथ आठ पाई कोर्ट म किसी ने भी बत्तमी जी करिया पंटेंप्ट रॉ करूंगा जेल भेज़ूंगा ये शूट नो हाव तो आर्यू बेफर आई कोट इपनी कॉस्ट के साथ इसको खारज करना है प्रेटीशन को ये वालेडी डिसमें डिसमें डिसाइड़ेड वन प्रेटीशन डबल वन डबल इसमें एनेकजर इवन देखेंगे माईलाड आप इवन बताइए ये देखा हुआ है मैं पड़ देता हूँ है यह कि आपके यह वही ग्राउंग से हैं पैसा एक माईलाड नीचे में पढ़ रहा हूं न जिला प्रिशासन द्वारा पंचायत उपन्द अनुस्ट के छेतरो विस्तार अदिनियम ने उसे 96 की धाराचार घामे प्रदत अदिकारों कहना ने वलंगन किया रहा है वह पड़िए यह वह पड़िशन और उसमें हमारा ओर्डर पढ़ाया नहीं पढ़ाया यह बोल रहा है अलग है माईलोड में अलग है इसमें पहले पूरी बात सुनिये ह आपके जो स्पॉंसर करता है उन्होंने आपको वह आदेश पढ़वाया कि नहीं पढ़वाया वह हमने पिश्ट्री तारिक को पारित किया है वह उस उस आडर में माईलोड ग्राम सबा की परमीशन पे नहीं लिया गया है इस अधार पे और इसमें यह है इसमें देव इस दा प्लेस देयर माईलोड जहां पर कारकरम कराय जा रहा है माईलोड वहां पर बड़ा देव का इस्थान पूर्वे से स्था पर यह तो बता रहा हूं है नीचे क्या लिखाया पड़ी यह की पंडित धीरें सास्ती द्वारा जहां ग्राम भादू को तक कथा वा माइलोड के बड़ारें तो उस मामनिता के समंथ में विस्ट्रित्थ विवरन होना चाहिए या चिकडर्वे समयं धौन्रि नतारा हूं प्रिटिसनल प्रिटिसनल है आपको लगवाई है उनसे इतना तो समझ लीजिए हम आपसे सवाल क्या पूछ रहे हैं दिक्कत यही होती है कि उस वकील को खड़ा कर देते हैं इसको सवाल का उत्तर देने का भी वो नहीं है I'm asking you a direct question that when you say on page 12 की बड़ा देव भगवान स्थल है और उससे आदिवासियों की माननेताओं को आत्मसम्मान को ठेश पहुचेगी मैंने आपसे सवाल पूछा इस बड़ा देव भगवान से जुड़ी हुई क्या माननेताओं हैं और उन माननेताओं को किसी कथा के करने से कैसे ठेश पहुचेगी अब आपका हिंदी में भी बता दिया सवाल अंग्रेजी में भी बता दिया उसका उत्तर दी यह पहले माई लॉर्ड उस जगह के अलावा अन दूसरे इस्थान पर कराया जाए तो कोई विरोध नहीं है और पहले हमारे आप सवाल का जवाब नहीं दे रहे हुआ यू टू डिसाइड की कौन से स्थान पर होगा कौन से स्थान पर नहीं होगा पहले आपको ये तो बताना पड़ेगा क्या मानिता हैं और उन मानिताओं का किस प्रकार से उठारा अगात होगा उन मानिताओं पर उन मानिताओं का हनन होगा अफमान होगा ये तो समझाईए आप उनको मैं प्राधदान यह को प्रॉपर्ली अब यह आदभासियों की अनिता है इस प्लिद्दिन को तयार हैं डिये ऑप सुनने को थे यह नहीं है पुछ भी बोले जा रहा है जाए आध नोटिस की शुट पर अगेंज बता हिए आपका आपको नोटिस जारी कर रहें उसका जवाब दीजिएगा आपको हाई कोड में बहस करने का तरीका नहीं मालूम है एशुर नोटिस अंगेंज दी प्रिटीशनर आपका शुवना मताईए अपसे सवाल क्या पूछा था पहले मेरा सवाल बताईए पहले मेरा सवाल का उत्तर सवाल का उत्तर देंगे जब तक नहीं नहीं सुनेंगे और इस तरीके से अगर आप बहस करेंगे तो अब आप दूसरा सवाल सुनिए उसका उत्तर दीजिए पहले फिर सविधान पढ़ेंगे यह सर्व आदिवासी समाज कौन है और किसने ऑफ्टराइस किया आपको यह प सब्सक्राइब करने के लिए और जरावी उल्टी सीधी बहस करें यहीं से जेल बेजूंगा मैं माइंड यू सारी वकालत खतम हो जाएगी समझ गए तजीब से बात करना सीखो पहले प्रस्ण का उत्तर दीजे दूसरे ठेमका उत्तर दीजे पहले बताइएस कि आपको तर्ट लगाने के लिए सर्वे याद्मी जी और भूल जाोगे सारी Dad nephew अधिवासी समाझ का है प्रिशन ईनां करने के लिए तुम लोगों ने ये सोच लिया है कि बत्तमी जी करके तुम जो है अपने आपके लिए बहुत बड़ी टी आर्पी कलेक्ट कर लोगे तुम ये भूल जाते हो कि जिस दिन हमने जेल भेज दिया और दिन सारी वकालत बंद हो जाएगी यू शुड़ भी सॉरी तुम लोगों को सिखा के बेगा जाता है कि बत्तमी जी करो प्रश्ण का उत्तर नी दो और बत्तमी जी करोगे अब बोलते हो आप सुननी रहे हैं हम पिटीशन पढ़के आते हैं हमें मालूम है क्या सवाल पूछना है क्या नाम है आपका जीए सुद्ध जी जीए सुद्ध इतने साल से वकालत कर रहे हो दोजार साथ आठ पाई कोड में कब से हो साथ आठ से आ तो तुम्हें वकालत करने का सिखाया नहीं कि कैसे कोड से बात की जाती है कि विए बताइए किसने ऊथराइस किया आपको पेटिशन फाइल करने के लिए सर वादिवासी समाज का ऊथराइजेशन लाईए पहले यह हेमलता धुर्वे और यह हरनाम मरावी किस ने ओठाइज थिया आपको पेटिशन फाइल करने के लिए अहां है वो ओठाइज नमबर इसने की इन दो लोगों को हेमला धुर्वे जी को और हरना मरावी को और थ्राइस किया है पेटिशन फाइल करने के लिए सब्सक्राइज नमबर फॉर्टी सेवन फॉर्टी एट और फॉर्टी नाइन पाइए उसको पढ़िए प्रीज निए ऐसे टाइप को कि पाट रहा है अाज नांकाइटी नंदु झाया कर मांड़हाइड आपके समॉपी नंद्ध्वारइगों कॉ समाज को साइभिएटा तेहां को प्रस्थितु से हमालती बैठक कारवाहि सब गया बचार मुनंद करने स्काश लिया गया जाकर ने ने लिया गया कि निम्न सारे भरती समदान करूंच से 244 फांचों नियुक्त है यह दोच आप यह लगा रहे हैं इसमें अध्यक्षि के रूट में साइन कर रहे हैं दिखाए ना पीछे पेज निंबर पचास पर फढ़िएगा टायूट कॉपी पे मंशाराम मरावी अध्यक्ष किस चीज के अध्यक्ष है कहां है आपका लेटर हैड कहां है आपके कागज कि आपको किसी ने अध्यक्ष बनाया और ट्राइस किया कहां है आपके प्रिशन के तब इस तरीके के जो है टेंटरम दिखाए जाते हैं रिजिस्टेशन है इसका लेकिन मैंने फाइल लिए या नहीं यह फाइल तो फिर आज इसको नहीं सुन पाएंगे जब पाइल करेंगे तब सुनेंगे तो फारेज कर देंगे इसी ग्राउन पर आप रेज नाइसे क्या कर सकते आपको तयारी करना चाहिए जितनी गर्मी आप दिखा रहे थे ये बाद आप विनम्रता से पहले कहते तो आपको सुन लेते पक्षकार को बताईएगा कि हमारी गर्मी दिखाने के कारण पोल्ट ने खारिच कर दिया शुबना मताईए फिर से ये सदि good day for the petitioner. There is no authorization in favor of the petitioners by the so-called Sarva Adivasi Samach District Balaghat to file this red petition from the stone petitioner is not in a position to answer where these are this quote will stop while petitioner was reading an extra p1 this court wanted to know in categorical comma this petition is not mature to be given us hearing full stop petition is returned with the